आपको पता है, अगर लाइफ में सक्सेसफुल होना है या कुछ भी बड़ा करना है तो communication is really important communication मतलब सिर्फ इंग्लिश नहीं, बहुत लोग कंफ्यूज है, उनको लगता है कम्युनिकेशन मतलब बहुत अच्छी इंग्लिश ही आनी चाहिए। नहीं, कम्युनिकेशन मतलब आप अपना मैसेज प्रॉपरली सामने वाले को कन्वे कर पा रहे हो कि नहीं। आप बहुत ही फैंसी इंग्लिश वर्ड यूज कर रहे हो और सामने वाले को समझ में नहीं आ रहा है, then that's a poor communication. तो वैसा नहीं करना है, आप सिंपल सोबर लैंग्वेज यूज करो पर सामने वाले को समझ में आना चाहिए। That's it, that's a simple way to communicate with the people. अब बहुत सारे स्टूडेंट्स को क्या होता है, कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम होता है, उनके पास वो कॉन्फिडेंट नहीं है, पब्लिक फियर है। तो मैं कुछ टिप्स शेयर करूंगा जिससे आप अगर फॉलो करोगे तो you will be on track. First is read books, read lot of books. अगर बुक्स रीड करोगे तो आपका वोकेबुलरी स्ट्रांग होगा और जो भी रीड कर रहे हो ना तो मन में मत रीड करो, थोड़ा सा लाउड रीड करो, आपके कानों तक आपकी वॉइस जानी चाहिए, इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। Second is listen to podcast, ये बहुत ही इफेक्टिव मेथड है, सुनने से आपका प्रोनाउंसिएशन स्ट्रांग होगा। हमने भी अपना मदर टंग सुन सुन के ही सीखा था, राइट? तो मैं कुछ podcast के लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उससे स्टार्ट कर सकते हो। Third important tip is practice in front of the mirror. Practice is really important. कोई भी एक topic low, for example future of India in 2050, इस टॉपिक पे एक या दो मिनट मिरर के सामने बोलो, because अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो इंप्रूवमेंट कभी नहीं आएगी। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Fourth is record your voice. जब भी आप प्रैक्टिस कर रहे हो आप अपने वॉइस को रिकॉर्ड करके रखो, इससे आपको पता चलेगा कि कहाँ पे मिस्टेक हो रही है और आपका कॉन्फिडेंस कहाँ पे कम हो रहा है। तो नेक्स्ट टाइम आप वो मिस्टेक रिपीट नहीं करोगे। I hope ये short video आपके लिए हेल्पफुल होगी। कमेंट the next topic जिसपे आप चाहते हो कि मैं वीडियो बनाऊं। Thanks for watching. Subscribe करो channel को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो। जय हिंद।